टास्क फोर्स बनाया गया है जो इन रियासतों पर नज़र रखेंगे। अब किन रियासतों पर नज़र रखेंगे? हरियाणा के अंदर जहां पर केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, आंध्र प्रदेश दूसरी स्टेट है जहां पर केसेस बढ़ रहे हैं, उड़ीसा तीसरी स्टेट है, गोवा चौथी स्टेट है, हिमाचल प्रदेश बिल्कुल जम्मू कश्मीर के पास पास में है, इसलिए वहां पर भी मरकज़ नज़र रखे हुए हैं, उत्तराखंड के ऊपर नज़र रखे हुए हैं और दिल्ली के अंदर और चंडीगढ़ के अंदर ये जो दो यूनियन टेरिटरियां हैं इनके अंदर भी सूरत हाल जो है वो फ़िलहाल अलार्मिंग बनी हुई है। इस फहरिस्त में जम्मू कश्मीर को बाहर रखा गया है क्योंकि पिछले चार दिनों के आंकड़े को जब देखा गया है तो सूरत हाल वहां पर कंट्रोल में रखी गई थी। पिछली बार सात रियासतों में जम्मू कश्मीर का भी नाम था, लेकिन अब वहां पर सूरत हाल बेहतर है, इसलिए दो यूनियन टेरिटरियां, एक दिल्ली है एक चंडीगढ़ है, जिन पर खसूसी नज़र जो है वो रखी जा रही है। और मरकजी वजारत सेहत का जो डाटा सामने आया है उसमें कहा गया कि पिछले चौबीस घंटों के दौरान जहाँ अठारह हज़ार तीन सौ सत्ताईस नए मामले सामने आए हैं, उनमें बयासी फीसदी केस जो है वो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र से आए हैं, उसके बाद केरला है, पंजाब है, कर्नाटका है, तमिलनाडु है। तो ये समझ लीजिएगा कि वायरस के खिलाफ जंग तो जारी है, हम वैक्सीन कारी का अमल चला रहे हैं, लेकिन यहाँ से नए मामलात भी सामने आ रहे हैं और इन मामलात को देखते हुए मरकज़ी वजारत सेहत की तरफ से साफ कर दिया गया है कि दो गज़ की दूरी और मास्क है ज़रूरी, इसका एहतमाम जब तक नहीं किया जाएगा तब तक शायद मुकम्मल तौर पर इस मर्ज से और इस मुहलिक बीमारी से नजात मिले ये मुमकिन नहीं है। इसलिए एहतियात ख़ास बरतने की एक बार फिर दरख्वास्त जो है वो मरकज़ की तरफ से सभी रियासतों को भी की गई है कि इसको एनफोर्स करवाया जाए, क्योंकि अब स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियाँ खुल गई हैं और वहाँ पर सबसे ज़्यादा इस पर नज़र रखने की ज़रूरत है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को मेंटेन करने की ज़रूरत है, तब जाकर सूरत हाल पर पूरी तरह से काबू किया जा सकता है। ये तो मुल्क की सूरत हाल है, लेकिन जब आप आगे बढ़ेंगे, हम एक और ख़बर आपके सामने रख रहे हैं तो बात पंजाब की भी आपको बताएंगे, क्योंकि पंजाब के अंदर अलर्ट कर दिया गया है, रात के दौरान कर्फ्यू का नाफिज कर दिया गया है। पंजाब के कुछ ज़िलों के अंदर, चार से पांच ज़िलों के अंदर रात का कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है, क्योंकि पंजाब के अंदर लगातार कोविड नाइन्टीन के केस पिछले चार हफ्तों के दौरान बढ़े हैं, जिसके बाद अब खुद डिजास्टर मैनेजमेंट जो पंजाब हुकूमत का है और पंजाब इंतज़ामिया है, उन्होंने इस बात का फैसला लिया है कि दोबारा से चंद चार से पांच डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर कर्फ्यू का निफाज अमल में लाया जाएगा। और डायरेक्टर जनरल पुलिस की तरफ से ये साफ कर दिया गया है कि रात को ग्यारह बजे से सुबह पाँच बजे तक कर्फ्यू का निफाज रहेगा और किसी को भी इसकी खिलाफ वर्जी करने की इजाज़त नहीं होगी। ज़रूरत पड़ी तो पूरे पंजाब में रात का कर्फ्यू भी लग सकता है अगर लोगों ने कॉपरेट नहीं किया। एक तरफ से पंजाब की बात मैं आपको बता रहा हूं, महाराष्ट्र के अंदर भी इंतजामिया ने मुख्तलिफ ज़िलों के अंदर मीटिंग्स का सिलसिला शुरू किया है और आने वाले एक दो दिन के अंदर अंदर वहां पर भी सूरत हाल पर नज़र रखने के बाद रात के कर्फ्यू को लगाया जा सकता है या दिन में पाबंदियां भी आयद हो सकती हैं, क्योंकि जिस तरीके की सूरत हाल है वो सब कुछ हमने आपके सामने रख दिया है। बहरहाल जम्मू कश्मीर भी आप अपडेट ले लीजिएगा कि एक की मौत और 80 के करीब नए केसेस भी सामने आए हैं।
चलिए बढ़ते हैं आगे, बात जरा कुछ और बड़ी खबरों की भी आपको बताते हैं। चूंकि मुल्क के अंदर जहां पर कोविड से सूरत हाल इंतहाई अबतर कुछ रास्तों के अंदर हो रही है और सरकारी सतह पर इकदाम किए जा रहे हैं, लेकिन अब जरा बात भारत और अमेरिका के हवाले से भी, क्योंकि आने वाले कुछ दिनों के अंदर जहां पर बाइडन इंतजामिया यानी अमेरिका के अंदर नई सरकार की तरफ से भारत के साथ ताल्लुकात मजीद बेहतर और पार्टनरशिप को मजीद मुस्तहकम करने की कोशिश की जाएगी। जो बाइडन इंतजामिया की पहली अहम मीटिंग हुई है और अमेरिका के दिफाई सेक्रेटरी रवां माह भारत का दौरा करेंगे। 15 से 20 मार्च के दौरान या 15 से 25 मार्च के दरमियान ये दौरा मुमकिन है। बताया जाता है जराये के मुताबिक कि 20 मार्च के आसपास ये दौरा हो सकता है। और लॉयड ऑस्टिन, जिनका जो कि एक साबिक फौजी ऑफिसर हैं और इस वक्त दिफाई सेक्रेटरी अमेरिका के अंदर, किसी कैबिनेट रैंक के ऑफिसर का ये पहला दौरा होगा। जो बाइडन की इंतजामिया जब से नई सरकार 20 जनवरी के बाद बनी है तो पहला दौरा भारत का होगा जब भी क्वाड की मीटिंग के बाद और भारत और अमेरिका के दरमियान जो गुज़श्ता दिनों पेशरफ्त हुई है, बातचीत होती रही है भारत और पाकिस्तान के हवाले से, उन तब सभी मामलात को भी ज़ेर बहस लाया जा सकता है। दिफाई सेक्रेटरी का जब पहला भारत का दौरा होगा 20 जनवरी के बाद, इस तरह का कोई बड़ा और पहला दौरा होगा जब अमेरिका की नई सरकार बनने के बाद कोई नुमाइंदा भारत आने वाला है।
अमेरिका के डिफेंस सेक्रेटरी का भारत का दौरा होगा और इस सिलसिले में इंतजामात को हतमी शक्ल दी जा रही है। 15 से 25 तारीख के बीच में ये दौरा हो सकता है और और ज़राए जो हमारे हैं वजारत खारजा के अंदर, उनका मानना है कि 20 के आसपास।